हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल STUDY WITH TIWARI JI में। तो चलिए फ्रेंड्स, जैसा कि हमने आपको बताया था कि ये जो हमारी PRACTICE CLASS है और किससे है, तो इतिहास की पहली PRACTICE CLASS है। तो फ्रेंड्स, हमने जो है इनमें उन्हीं प्रश्नों का समावेशन किया है जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, अपने टॉपिक पर चलने से पहले आपको बता दें कि यहाँ स्क्रीन पर हमारे चैनल से रिलेटेड कुछ लिंक दी गई है, तो देख लीजिए, ये जो है हमारे फेसबुक पेज की लिंक है। आपको ये जो है हमारे फेसबुक पेज की लिंक है, आपको इस पर क्लिक करके हमारे फेसबुक पेज को फॉलो कर लेना है। और साथ ही में फ्रेंड्स, ये जो है हमारे यूट्यूब चैनल की लिंक है, आपको इस पर क्लिक करके हमारे YouTube channel STUDY WITH TIWARI ji को सब्सक्राइब कर लेना है। और साथ में फ्रेंड्स, यहाँ देख लीजिए, तो ये जो है हमारे टेलीग्राम चैनल की लिंक है, आपको इस पर क्लिक करके हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना है। और साथ ही में जो है आप यहाँ से आसानी से पीडीएफ को प्राप्त कर सकेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, हम चलते हैं, देख लेते हैं आज का जो हमारा प्रैक्टिस है। तो यहाँ देख लीजिए फ्रेंड्स, ये जो है हमारा पहला क्वेश्चन क्या है आपका, पटना के अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के नेता थे। तो क्या पूछ रहा है कि पटना के अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के नेता थे। तो यहाँ पे आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं। आपका पहला ऑप्शन है हैदर अली खान, जमींदार कुंवर सिंह, जुझार सिंह, कुशल सिंह। तो यहाँ पे जो है फ्रेंड्स, आपका कौन सा आंसर सही हो जाता है, ऑप्शन नंबर भी यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। तो क्या है कि जमींदार कुंवर सिंह जो, जो थे, या अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का जो विद्रोह हुआ था फ्रेंड्स, ये जो है पटना के निकट जगदीशपुर नामक स्थान से इन्होंने वहाँ से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के विद्रोह का नेतृत्व किया था। तो चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। यहाँ देख लीजिए, सेकंड क्वेश्चन में पूछा गया है कि सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए। और क्या है कि सूचियों के नीचे दिए गए कोट से सही उत्तर चुनिए। तो क्या है फ्रेंड्स कि यहाँ पे जो है सूची फर्स्ट और सूची सेकंड जो दी गई है इसको आपको मिलान करना है। तो पहली सूची में आपका बताया गया है समाचार पत्र और दूसरी सूची में आपका संपादक दिया गया है। तो यहाँ देख लीजिए, हिंदू जो है आपका ये किसका हो जाएगा, तो यहाँ पे आपको मिलान करना है। तो देख लेते हैं एक एक करके फ्रेंड्स। तो हिंदू जो है आपका किसका हो जाएगा, जी सुब्रमण्यम का हो जाएगा। सुधारक आपका किसका हो जाएगा, सुधारक आपका जी के गोखले का हो जाएगा। वॉइस ऑफ इंडिया किसका हो जाएगा, दादा भाई नौरोजी का हो जाएगा। और बंगाली आपका एस एन बनर्जी का हो जाएगा। तो इसके हिसाब से अगर देखा जाए फ्रेंड्स, तो यहाँ पे हमारा आंसर सही हो जाता है, ऑप्शन नंबर डी जो है सही हो जाएगा।
तो चलिए फ्रेंड्स हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। यहाँ देख लीजिए क्वेश्चन पूछा गया है, उधम सिंह ने लंदन में किसकी हत्या कर दिए थे? तो उधम सिंह जो थे फ्रेंड्स ये कौन थे? तो उधम सिंह के बारे में बात करें फ्रेंड्स तो ये जो थे उधम सिंह ये पंजाब के क्रांतिकारी नेता थे। कौन थे? पंजाब के क्रांतिकारी नेता थे। और इन्होंने जो है किसकी हत्या किया था? तो यहाँ पे आपके चार option, Lord Hardinge, General Dyer, Sir Michael O'Dwyer, Lord Willingdon. तो इन्होंने जो है फ्रेंड्स किसकी हत्या किया था? ऑप्शन नंबर बी सी जो है सही हो जाता है, सर माइकल ओ डायर। इन्होंने जो है सर माइकल ओ डायर की हत्या कर दिया था। तो क्यों किया था? ये जो है जलियांवाला बाग हत्याकांड जब हुआ था तो उसी का बदला लेने के लिए सर माइकल ओ डायर की हत्या किए थे। तो चलिए फ्रेंड्स हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देख लीजिए लेते हैं। यहाँ देख लीजिए, राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी? पूछ रहा है कि राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी? यहाँ आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं, लॉर्ड विलियम बेंटिक ने, अकबर द्वितीय ने, महात्मा गांधी ने, सुभाष चंद्र बोस ने। तो यहाँ देख लीजिए फ्रेंड्स आपका कौन सा आंसर सही हो जाता है। यहाँ पे आपका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अकबर द्वितीय ने। अकबर द्वितीय ने जो है राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि दिया था। और बात करें फ्रेंड्स महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि किसने दिया था, इस पे बात करते हैं। तो महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि दिए थे रविन्द्रनाथ टैगोर। कौन दिया था? रविन्द्रनाथ टैगोर ने दिया था। रविंद्र नाथ टैगोर। रविन्द्रनाथ टैगोर ने गांधी जी को किसकी उपाधि दिया था? तो महात्मा की उपाधि दिए थे। आगे बात करते हैं सुभाष चंद्र बोस की बात करें, सुभाष चंद्र बोस को नेताजी की उपाधि किसने दिया था? इनको जो है एडोल्फ हिटलर ने नेताजी की उपाधि दिया था। किसने? तो एडोल्फ हिटलर ने नेताजी की उपाधि दिया था। तो आई होप फ्रेंड्स आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी? अकबर द्वितीय ने दिया था। और महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि किसने दिया था? रविन्द्रनाथ टैगोर ने दिया था। और सुभाष चंद्र बोस को नेताजी की उपाधि किसने दिया था? तो एडोल्फ हिटलर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है समझ लेते हैं इसको। तो यहाँ देख लीजिए आपका क्वेश्चन क्या है, महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? क्या है, महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? यहाँ पे आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं, क्या क्या है? जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल, सी राजगोपालाचारी, सुभाष चंद्र बोस। तो यहाँ पे आपका आंसर सही हो जाता है कौन सा? तो यहाँ जो है आपका आंसर सही हो जाएगा option number D Subhash Chandra Bose. Subhash Chandra Bose ने गांधी जी को किसकी उपाधि दिया था? तो राष्ट्रपिता कहकर पुकारा था।
यहाँ देख लीजिए फ्रेंड्स, सरदार वल्लभ भाई पटेल का नाम आया है तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जो है इनको सरदार की उपाधि किसने दिया था? तो बता दें फ्रेंड्स कि कांग्रेस अधिवेशन जब हुआ था तो उसमें बारदौली की जो महिलाएं थी उन्होंने वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि दिया था। किसकी? तो सरदार की उपाधि दी थी। आगे बात करते हैं फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर ले फ्रेंड्स, देख लीजिए हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ था? हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम की बात करते हैं फ्रेंड्स, तो इसको जो है लाने के लिए किसने प्रयास किया था? ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने प्रयास किया था। कौन? तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने, ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने, विद्यासागर ने। आगे बात करें फ्रेंड्स तो किसके शासनकाल में, तो इस समय कौन था? तो इस समय जो है फ्रेंड्स आपके हो जाएंगे कौन? लॉर्ड कैनिंग हो जाएंगे। कौन हो जाएगा? तो लॉर्ड कैनिंग हो जाएंगे। लॉर्ड कैनिंग के ही समय में इन्होंने फ्रेंड्स कोशिश की थी किसकी? तो एक सेकेंड फ्रेंड, कैनिंग हो जाएगा। लॉर्ड कैनिंग के ही समय में ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम पारित करवाने के लिए प्रयत्न किया था। और ये जो हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कब पारित हुआ था? तो आपका हो जाएगा 26 जुलाई 1856 को। 26 जुलाई 1856 को ये अधिनियम जो है पारित हो गया था। तो इसके हिसाब से आपका कौन सा आंसर सही हो जाता? ऑप्शन नंबर बी ए यहाँ पे सही हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। यहाँ देख लीजिए सांची का स्तूप किस शासक ने बनवाया था? इसकी बात कर रहा है कि सांची का जो स्तूप था इसे किस शासक ने बनवाया था। यहाँ पे आपके चार ऑप्शन हो जाएंगे, बिंबसार, अशोक, हर्षवर्धन, पुष्यमित्र। तो फ्रेंड्स ये जो है सांची का स्तूप, इसके बारे में बात करें तो सांची का स्तूप जो है इसे किसने बनवाया था, किस शासक ने? तो ये हो जाएगा आपका अशोक ने बनवाया था। और ये जो है कहाँ स्थित है? तो ये मध्य प्रदेश के रायसेन जिला में स्थित है। कहाँ? मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित है। सांची का स्तूप कहाँ है? तो मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित है। और इसका निर्माण किसने करवाया था? तो अशोक ने करवाया था। किसने? अशोक ने करवाया था। तो यहाँ पे आपका आंसर सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी अशोक सही हो जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है यहाँ देख लीजिए, ऋग्वैदिक काल में निष्क किस अंग का आभूषण था? ऋग्वैदिक काल में निष्क की बात करते हैं तो किस अंग का आभूषण था? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, कान का, गला का, बाहु का, कलाई का। तो यहाँ पे जो है फ्रेंड्स आपका कौन सा आंसर सही हो जाता है? यहाँ पे जो है आपका आंसर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी गला का। ये जो है गला का आ, क्या था? तो आभूषण था। और इसका क्या नाम था? निष्क था।
तो चलिए फ्रेंड्स हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। यहाँ बात कर रहा है शक संवत कब प्रारंभ किया गया। शक संवत की बात करते हैं फ्रेंड्स, तो ये जो है कौन लेकर के आया था, आपके थे कुषाण वंश के शासक कौन थे, कनिष्क थे। कनिष्क ने ही जो है शक संवत को प्रारंभ किया था। शक संवत की शुरुआत किसने की थी, तो कनिष्क जो थे आपके कनिष्क शासक, उन्होंने शक संवत की शुरुआत की थी। यहाँ देख लीजिए फ्रेंड्स कब किए थे, तो ये जो है अठहत्तर ईस्वी में इसकी शुरुआत किए थे। कब, तो अठहत्तर ईस्वी में शक संवत की शुरुआत हुई थी और किसके द्वारा, तो कनिष्क ने इसे शुरू करवाया था। तो यहाँ पे कौन आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं, अट्ठावन ईस्वी, अठहत्तर ईस्वी, तीन सौ बीस ईस्वी और छः सौ छः ईस्वी। तो यहाँ देख लीजिए फ्रेंड्स आपका कौन सा आंसर सही हो जाता है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाथी गुम्फा अभिलेख किससे संबंधित है। तो हाथी गुम्फा अभिलेख जो है ये किस शासक से संबंधित है, यहाँ पे चार ऑप्शन है, खारवेल, पुलकेशिन द्वितीय, रुद्रदामन प्रथम, गौतमी पुत्र। तो अगर हम इसकी बात करते हैं फ्रेंड्स तो इसमें आपका कौन सा सही हो जाएगा, यहाँ पे हाथी गुम्फा अभिलेख जो है फ्रेंड्स ये आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर एक खारवेल। कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर एक खारवेल, इससे संबंधित था हाथी गुम्फा, ये इन्होंने इसका निर्माण करवाया था। आगे बात करते हैं फ्रेंड्स पुलकेशिन द्वितीय की। तो पुलकेशिन द्वितीय ने किस अभिलेख का निर्माण करवाया था, इन्होंने जो ए होल अभिलेख का निर्माण करवाया था। किसका, तो ए होल अभिलेख का निर्माण करवाए थे, ए होल अभिलेख इसका निर्माण करवाए थे। आगे बात करें रुद्रदामन प्रथम की, तो रुद्रदामन प्रथम जो थे फ्रेंड्स इनका जो अभिलेख था वो क्या था, तो गिरनार अभिलेख था। गिरनार यानी कि जूनागढ़, गिरनार अभिलेख था। और बात करें गौतमी पुत्र की, तो गौतमी पुत्र का जो अभिलेख है फ्रेंड्स वो क्या था, तो गौतमी पुत्र का अभिलेख जो था फ्रेंड्स वो था नासिक। क्या था, नासिक था। और गौतमी पुत्र कौन थे फ्रेंड्स, सातकर्णी थे। कौन थे, सातकर्णी थे, जिन्होंने नासिक अभिलेख का प्रारंभ किए थे। ठीक है, तो आई होप ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। देख लेते हैं फिर से, हाथी गुम्फा अभिलेख जो है आपका ये खारवेल से संबंधित है और पुलकेशिन द्वितीय के द्वारा जो अभिलेख का निर्माण किया गया था वो एहोल अभिलेख था। रुद्रदामन प्रथम के द्वारा गिरनार का अभिलेख बनवाया गया था और गौतमी पुत्र के द्वारा नासिक का, नासिक अभिलेख का, नासिक अभिलेख को बनवाया गया था। और गौतमी पुत्र कौन थे, तो आपके सातकर्णी हो जाएंगे, जो कि सातवाहन वंश के शासक थे। आगे बात करते हैं फ्रेंड्स, नेक्स्ट पे चलते हैं।
यहाँ देख लीजिए, कल्हण द्वारा रचित राज तरंगिणी निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? कल्हण द्वारा अगर हम राज जो रचित थी वो क्या था, राज तरंगिणी पुस्तक थी, तो ये किससे संबंधित थी? यहाँ पे आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं, चंद्रगुप्त के शासन से, गीतों के संकलन से, कश्मीर के इतिहास से, कृष्णदेव राय के शासन से। तो बता दें फ्रेंड्स कि ये जो है कल्हण द्वारा रचित राज तरंगिणी थी, ये किससे रचित थी? तो आपका यहाँ पे आंसर सही हो जाता ऑप्शन नंबर सी, कश्मीर के इतिहास से। कश्मीर के इतिहास का वर्णन किया गया है किसमें? तो राज तरंगिणी नामक पुस्तक में किया गया, और किसने किया है? तो कल्हण ने किया था। तो चलिए फ्रेंड्स हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। यहाँ देख लीजिए, कह रहा है युद्ध में जिसमें भारत में मुस्लिम शक्ति की स्थापना हुई। तो यहाँ पे आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं, तराइन का प्रथम युद्ध, तराइन का द्वितीय युद्ध, पानीपत का प्रथम युद्ध और क्या है पानीपत का द्वितीय युद्ध। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम बात करें तो युद्ध जिसमें भारत में मुस्लिम शक्ति की स्थापना हुई, तो किस युद्ध के बाद भारत में मुस्लिम शक्ति की स्थापना हो गई थी? तो यहाँ पे जो है आपका आंसर सही हो जाता है फ्रेंड्स, कौन सा आपका आंसर सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, तराइन का द्वितीय युद्ध। तराइन के द्वितीय युद्ध में जो है फ्रेंड्स ये मुस्लिम शक्ति की स्थापना हो गई थी। और तराइन का द्वितीय युद्ध कब हुआ था? तो तराइन का द्वितीय युद्ध जो है फ्रेंड्स ये आपका ग्यारह सौ बानबे, ग्यारह सौ बानबे में हुआ था। और किसके किसके बीच हुआ था? तो ये जो है मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच हुआ था। आगे बात करते हैं तराइन का प्रथम युद्ध, ये भी मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच हुआ था। और ये कब हुआ था? तो ग्यारह सौ इक्यानबे में हुआ था। पानीपत का प्रथम युद्ध की बात करते हैं तो पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? ये जो है पंद्रह सौ छब्बीस में हुआ था। कब हुआ था? पंद्रह सौ छब्बीस में हुआ था। और किसके किसके बीच हुआ था? तो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। पानीपत के द्वितीय युद्ध की बात करते हैं तो ये जो है पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में हुआ था। और किसके किसके बीच हुआ था? तो अकबर और हेमू के बीच हुआ था, जिसमें जो है अकबर ने हेमू को पराजित कर दिया था। तो आई होप फ्रेंड्स आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा युद्ध जिसमें भारत में मुस्लिम शक्ति की स्थापना हुई कब हुई थी? तो तराइन के द्वितीय युद्ध के बाद से मुस्लिम शक्ति की स्थापना हो गई थी। तो चलिए फ्रेंड्स हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। तो यहाँ देख लीजिए अलबरूनी भारत में आया था। क्वेश्चन क्या है कि जो अलबरूनी थी था वो भारत में कब आया था? तो यहाँ पे आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं, नौवीं शताब्दी में, दसवीं शताब्दी में, ग्यारहवीं शताब्दी में और बारहवीं शताब्दी में। तो यहाँ पे फ्रेंड्स जो है आपका कौन सा आंसर सही हो जाता है? तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं फ्रेंड्स तो आपका आंसर हो जाए ऑप्शन नंबर सी, ग्यारहवीं शताब्दी में। ग्यारहवीं शताब्दी में फ्रेंड्स जो है आपके महमूद गजनवी जो थे वो जब भारत आ रहे थे तो उन्हीं के साथ अलबरूनी भी साथ आया था। तो आई होप फ्रेंड्स ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। तो कह रहा है निम्नलिखित में से किस शासक ने दीवान अमीर को ही विभाग की स्थापना की थी? तो यहाँ पे जो है फ्रेंड्स आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं। क्या क्या है? बलबन, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक। तो यहाँ पे जो आपका आंसर सही हो जाता है कौन सा हो जाएगा? दीवान अमीर को ही जो है फ्रेंड्स ये किस शासक ने इस विभाग की स्थापना की थी? तो आपको बता दें कि अमीर, दीवान अमीर को ही जो है ये किससे था? तो कृषि के लिए था, कृषि के लिए था। और इस विभाग की स्थापना किसने की थी? तो मोहम्मद बिन तुगलक ने की थी। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाता है। ये किस लिए था? तो कृषि के लिए था। इसमें इन्होंने ये बताया था कि जो मजदूर थे वो क्या करेंगे कि कृषि भूमि जो थी उसमें वो परिश्रम करेंगे, उसके लिए इन्होंने इस विभाग की स्थापना की थी। तो क्या था आपका दीवान अमीर को ही जो है किसकी, किसने इसकी स्थापना की थी? तो यह है मोहम्मद बिन तुगलक। तो चलिए फ्रेंड्स हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। यहाँ देख लीजिए क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित बादशाहों में किसे एक प्रबुद्ध निरंकुश कहा जा सकता था? तो प्रबुद्ध निरंकुश जो है किसे कहा जाता था? ये हो जाएगा आपका चार ऑप्शन है, बाबर, हुमायूं, अकबर, औरंगजेब। तो यहाँ पे जो है फ्रेंड्स आपका कौन सा आंसर सही हो जाता है? यहाँ पे आपका सही जगह ऑप्शन नंबर सी अकबर। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी जो है अकबर, ये सही हो जाता है। अकबर जो था एक प्रबुद्ध निरंकुश इसलिए कहा गया था इसको क्योंकि ये जो है एक प्रकार का क्या था, तो ये अकबर जो थे ये धर्मनिरपेक्ष शासक थे। क्या थे? धर्मनिरपेक्ष शासक थे। इनके लिए जो सभी कानून थे वो क्या थे कि ये सभी कानून जो थे एक समान होते थे, तो इसीलिए इनको प्रबुद्ध निरंकुश की संज्ञा दी गई है। तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा और हमने जितने भी क्वेश्चन लिए थे उसे अच्छे से बताए हैं। अगर आपकी हिस्ट्री अच्छी नहीं रही होगी तो ये जो है आपको बहुत अच्छे से याद हो गया होगा और सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। तो चलिए फ्रेंड्स हम फिर मिलेंगे अपने हिस्ट्री की क्लास में, प्रैक्टिस दूसरी प्रैक्टिस की क्लास में मिलेंगे। लेकिन फ्रेंड्स हम आपको बता दें, यहाँ पे देख लीजिए <clears throat> फिर से बात करते हैं तो यह हमारे फेसबुक पेज की लिंक है, आपको इस पर क्लिक करके हमारे फेसबुक पेज को फॉलो कर लेना है। साथ में फ्रेंड्स आपको इस पर क्लिक करके हमारे यूट्यूब चैनल की लिंक है, आपको इस पर क्लिक कर लेना है और साथ में हमारे YouTube channel study with Tiwari ji को सब्सक्राइब कर लेना है। यहाँ देख लीजिए फ्रेंड्स ये हमारे टेलीग्राम चैनल की लिंक है, आप जो है इस पर क्लिक करके हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और आसानी से पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। फ्रेंड्स ये जो लिंक है आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी, आप वहाँ से भी आसानी से प्राप्त कर सकते हैं।
तो बस फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। I am sure कि आपको ये जो है सेशन अच्छा लगा होगा और अगर आपको हिस्ट्री नहीं आती रही या नहीं समझ में आती रही होगी तो बहुत जल्दी समझ में आ जाएगी फ्रेंड्स। ऐसे ही आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए। हम जो है आपको सारे जो भी आपके सब्जेक्ट हैं उनको एक एक करके अच्छे से समझाएंगे और आप जो है अपने एग्ज़ाम में कुछ अच्छा करके आएंगी। तो बस फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। हम फिर मिलेंगे अपने प्रैक्टिस सेकंड की क्लास में। तो तब तक के लिए नमस्कार, thank you.